वेलकम टो इश्यानी वेडियोज कुमकुम भाग्य के आने वाले एपिसूड में दो सबसे बड़े खुलासे होने वाले हैं पहला खुलासा प्राची की प्रेगनेंसी से जुड़ा हुआ दूसरा सबसे बड़े खुलासा वो भी होगा यहां पर रिया और आलिया की सबसे बड़ी प्लैनिंग का जब होगा परदाफाश और कहानी में आएगा एक ऐसा बदलाव जिसे सुनकर आप चौंक जाएंगे और क्या होगा जब रनवीर के सामने आएगी प्राची की प्रेगनेंसी से जुड़ी हुई सच्चाही क्या रनवीर और प्राची अलग हो जाएंगे या फिर प्राची का साथ देते हुए रनवीर नजर आएगा क्या होगा खास चल ये सारी बाते हम आपको बताते हैं उसके साथ साथ आने वाले एपिसूड में प्राची के बच्छे पर होने वाला है हमला लेकिन कैसे और क्या दिखाया जाएगा बताएंगे सारी बातें उसको बताने से पहले आप सब एक लाइक जरूर कर दीजेगा ताकि हमें अप्रिसियेशन मिले और हम आपको ऐसे ही रियल और इंटरस्टिंग अब्रेट प्रोइट कराते रहें चैनल पर नए हो तो सबस्क्राइब भी कर देना बात करें आने वाले एपिसोड की तो आने वाले एपिसोड में आप सबको देखने को मिलने वाला है कि प्राची को बचाने के लिए पहुँच चुका है रनवीर और रनवीर यहाँ पर काफी ज़्यादा परिशान हो रहा है प्राची को बचाने के लिए तभी यहाँ पर सामने आ जाते हैं निक और निक के गुंडे जो कि प्राची को बचाने के लिए आये गए रनवीर पर हमला कर देते हैं और रनवीर को यहाँ पर पकड़ लेते हैं लेकिन हो जाता है कुछ ऐसा जहाँ पर प्राची गिर जाती वो भी यहाँ पर अपने आपको सम्हालने के लिए लेकिन कहानी में आता है तबी सबसे बड़ा ट्विस्ट जहाँ पर रनवीर अपने आपको पूरी तरह से सम्हाल लेता है और उसके बाद में निक की एक बात पर सहमत होता है कि आखिर में उसे अगर पैसे ही चाहिए तो उ लेकिन उसके बदले उसे प्राची को छोड़ना पड़ेगा और उसका नाम बताना पड़ेगा जिसने उसको इतने सारे यहाँ पर पैसे दिये थे वो भी यह सारी चीज़त करने के लिए और यहाँ पर लालच में आकर काफी ज़ादा परिशान होकर निक एक सवाल करता है रन रनवीर अब यहाँ पर प्राची को बचाने की बात आगे बढ़ाता है और कहानी में तभी आता है एक सबसे बड़ा मोड जहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि रनवीर और उसके बाद में प्राची दोनों एक दूसरे के आमने सामने आएंगे लेकिन प्राची को पर रिया और आलिया से जुड़ा हुआ वहीं दूसरी तरफ एक नया प्लैन बनाकर आलिया और रिया दोनों यहाँ पर पहुँचने वाले हैं साथ ही साथ रिया एक ऐसा बहाना बनाईगी जहाँ पर उसको चोट भी लग जाएगी और उसके साथ-साथ यहाँ पर वो अप सब्सक्राइब जरूर कर लेना